नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं DELTA CORP LTD के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट्स को। आपके सामने रिजल्ट है कंसोलिडेटेड और आंकड़े दिए गए हैं लाख में। तो बात करते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट की। सबसे लास्ट में जो कॉलम दिया गया है वो जून 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पर जो कॉलम दिया गया है वो मार्च 22 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो है जून 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो यहाँ पर अब हम सबसे पहले देखेंगे टोटल इनकम को। जून 21 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम थी बयासी दशमलव सात दो लाख की। मार्च 22 क्वार्टर में ये हुई दो सौ छत्तीस दशमलव सात सात लाख की और जून 22 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम रही दो सौ छप्पन दशमलव तीन तीन लाख की। तो यदि हम टोटल इनकम को देखें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें इनकम में 209% की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें 8% की वृद्धि इनकम में होते हुए दिखाई दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं एक्सपेंसेस की। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। जून 21 क्वार्टर में एक सौ सत्रह दशमलव नौ चार लाख के एक्सपेंसेस थे। मार्च 22 क्वार्टर में ये एक सौ छियासठ दशमलव छह एक लाख के हुए और जून 22 क्वार्टर में ये एक सौ अठहत्तर दशमलव नौ पाँच लाख के हो गए। तो यहाँ पर अगर हम टोटल एक्सपेंसेस की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें बावन प्रतिशत की वृद्धि एक्सपेंसेस में होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें एक्सपेंसेस सात प्रतिशत बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। तो देखेंगे seventh number point profit oblique loss before tax को। जून 21 क्वार्टर में पैंतीस दशमलव चार तीन लाख के लॉस बिफोर टैक्स थे। मार्च 22 क्वार्टर में ये तिरसठ दशमलव सात छह लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कन्वर्ट हुए और जून 22 क्वार्टर में सतहत्तर दशमलव पाँच छह लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स रहे। तो यदि हम प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करते हैं ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो हमें कंपनी के जो लॉस थे वो प्रॉफिट में कन्वर्ट होते हुए दिखाई दे रहे हैं ईयर ऑन ईयर में। वहीं अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें बाईस प्रतिशत की वृद्धि प्रॉफिट बिफोर टैक्स में होते हुए दिखाई दे रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के नेट प्रॉफिट की। तो इलेवेंथ नंबर पॉइंट दिया गया है profit oblique loss for the period oblique year. June इक्कीस क्वार्टर में अट्ठाईस दशमलव नौ तीन लाख के नेट लॉस थे। मार्च 22 क्वार्टर में ये अड़तालीस दशमलव एक एक लाख के नेट प्रॉफिट हुए और जून 22 क्वार्टर में संतावन दशमलव एक तीन लाख के नेट प्रॉफिट रहे। तो यदि हम नेट प्रॉफिट की बात करते हैं ईयर ऑन ईयर में जून इक्कीस क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो हमें कंपनी का परफॉर्मेंस काफी ज्यादा बेहतर होता हुआ दिखाई दे रहा है। कंपनी के जो लॉस थे वो प्रॉफिट में कन्वर्ट होते हुए दिखाई दे रहे हैं।
अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, मार्च बाईस क्वार्टर से जून बाईस क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में प्रॉफिट में उन्नीस प्रतिशत की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। तो जो रिजल्ट्स आज कंपनी ने प्रस्तुत किए हैं उसमें चाहे कंपनी का परफॉर्मेंस क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो या ईयर ऑन ईयर हो, दोनों ही बेहतर होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के एसेंशियल्स की। तो कंपनी का मार्केट कैप है चार हजार आठ सौ पाँच दशमलव नौ आठ करोड़ का। नंबर ऑफ शेयर्स जो मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं वो है छब्बीस दशमलव सात चार करोड़ के। शेयर का पीबी रेशियो दो दशमलव दो सात है। वहीं अगर हम बात करते हैं डिविडेंड यील्ड की, तो ये सिर्फ जीरो दशमलव सात एक प्रतिशत की है। कंपनी डिविडेंड देती है जबकि काफी कम दे रही है, इसका आंसर उसको जीरो दशमलव सात एक प्रतिशत डिविडेंड यील्ड है। कैश रिजर्व की बात करें तो इक्कीस दशमलव सात दो करोड़ है। प्रमोटर्स की होल्डिंग्स तैंतीस दशमलव दो तीन प्रतिशत की है जो कि कम है। सेल्स ग्रोथ को देखें तो वो माइनस पचपन दशमलव नौ सात प्रतिशत का है और आर ओ सी पाँच दशमलव जीरो छह प्रतिशत। एंटरप्राइज वैल्यू की बात की जाए तो यहाँ पर चार हजार सात सौ चौरासी दशमलव दो छह करोड़ की एंटरप्राइज वैल्यू है। शेयर का पीई रेशियो बासठ दशमलव एक छह है। अगर हम बात करते हैं फेस वैल्यू की तो वो एक रुपए है। बुक वैल्यू को देखा जाए तो यहाँ पर उन्यासी दशमलव एक चार रुपए की बुक वैल्यू है। अगर हम बात करते हैं कंपनी पर कर्जे की तो यहाँ पर हमें डेप्ट दिखाई दे रहा है जीरो करोड़ का। कंपनी एकदम कर्ज मुक्त है, कंपनी को किसी प्रकार का कोई भी कर्ज नहीं है। ईपीएस को देखें तो वो दो दशमलव आठ नौ रुपए है। आरओई चार दशमलव चार आठ प्रतिशत का है। वहीं अगर हम प्रॉफिट ग्रोथ को देखें तो यहाँ पर हमें ये माइनस में दिखाई दे रही है, माइनस बारह दशमलव आठ सात प्रतिशत की। अब हम बात कर लेते हैं लास्ट ट्रेडिंग प्राइस की आज के दिन की, वो एक सौ उन्यासी रुपये पैंतीस पैसे है। आज के दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो नेगेटिव परफॉर्मेंस रही माइनस जीरो दशमलव आठ आठ प्रतिशत की। फिफ्टी टू वीक्स हाई, बावन हफ्तों के अगर उच्चतम स्तर की बात करें तो यहाँ पर तीन सौ उनतालीस रुपये सत्तर पैसे है, जो कि छह अप्रैल दो हज़ार बाईस को बना है। वहीं अगर हम देखते हैं फिफ्टी टू वीक्स लो, बावन हफ्तों के सबसे न्यूनतम स्तर की, तो एक सौ बासठ रुपये दस पैसे है, जो कि सोलह जून दो हज़ार बाईस को बना है। अगर बात की जाए ट्रेडिंग वॉल्यूम की आज के दिन की तो वो रही एक करोड़ छब्बीस लाख इक्कीस हजार दो सौ छियानवे शेयर्स की। अब हम बात कर लेते हैं डिलीवरेबल क्वांटिटी के प्रतिशत की, जो कि सबसे नीचे दी गई है। Percentage of deliverable quantity to trade quantity जो कि ग्यारह दशमलव छह पाँच प्रतिशत की है, यानी आज के दिन में जो है बारह प्रतिशत के आसपास की डिलीवरी उठाई गई है। अब हम बात कर लेते हैं कुछ फाइनेंशियल ट्रेंड्स की, कंपनी के पिछले चार वर्षों की परफॉर्मेंस की। तो दो हज़ार उन्नीस में कंपनी का रेवेन्यू था आठ सौ तैंतीस दशमलव तीन सात करोड़ का, दो हज़ार बीस में यह हो गया आठ सौ सात दशमलव चार पाँच करोड़ का, दो हज़ार इक्कीस में इसमें और भी कमी आई और ये चार सौ चौवन दशमलव नौ एक करोड़ का हुआ। वहीं अगर हम देखें दो हज़ार बाईस को तो यहाँ पर छह सौ चौवन दशमलव दो एक करोड़ के हमें रेवेन्यू दिखाई दे रहे हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस की। दो हज़ार उन्नीस में कंपनी के जो प्रॉफिट थे वो एक सौ छियानवे दशमलव सात छह करोड़ के थे। दो हज़ार बीस में ये एक सौ पचासी दशमलव छह तीन करोड़ के हुए।
2021 में ये माइनस चौबीस दशमलव एक जीरो करोड़ के लॉस में कन्वर्ट हुए। वहीं 2022 में प्रॉफिट छियासठ दशमलव नौ नौ करोड़ के रहे। तो यहाँ पर हमने रेवेन्यू को देखा है और उसके प्रॉफिट एंड लॉस को देखा है। रेवेन्यू को एक बार फिर से फिर से ग्राफ में देखते हैं। 2019 से रेवेन्यू 2020 में घटा है, 2020 से 21 में इसमें और भी गिरावट आई है। वहीं 2021 से 22 में इसमें कुछ वृद्धि हुई है। वहीं अगर हम बात करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस की, तो 19 से 20, 20 से 21 में लगातार प्रॉफिट घटे हैं, फिर लॉस में आई है कंपनी, उसके बाद फिर से प्रॉफिट में आई है। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख लेते हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग जून 21 में तैंतीस दशमलव दो आठ थी, जो कि सितंबर 21 में बनी रही। दिसंबर 21 में इसमें कुछ और भी कमी आई। वहीं मार्च 22 क्वार्टर में ये और भी ज्यादा प्रमोटर्स की होल्डिंग्स में गिरावट आई है। एफ I S holdings की बात करें तो ये सात दशमलव सात आठ प्रतिशत थी, जो कि सितंबर 21 में छह दशमलव छह एक प्रतिशत हुई। दिसंबर 21 में ये पाँच दशमलव आठ जीरो प्रतिशत की हुई और मार्च 22 में ये छह दशमलव दो एक प्रतिशत की हो गई। डी I S holdings की बात करें तो यहाँ पर जून 21 में छह दशमलव आठ जीरो प्रतिशत की थी, जो कि सितंबर 21 में छह दशमलव सात नौ प्रतिशत की हुई। दिसंबर 21 में ये दस दशमलव आठ नौ प्रतिशत की हुई। वहीं मार्च 22 में ये दस दशमलव नौ चार प्रतिशत की हो गई। पब्लिक होल्डिंग को देख लेते हैं तो जून 21 में बावन दशमलव एक चार प्रतिशत की पब्लिक होल्डिंग थी, जो कि सितंबर 21 में तिरपन दशमलव तीन दो प्रतिशत हुई। दिसंबर 21 में ये पचास दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत की हुई। वहीं मार्च 22 में उनचास दशमलव छह तीन प्रतिशत की हो गई। तो ओवरऑल रिजल्ट शानदार हैं, पब्लिक होल्डिंग ज़्यादा है। धन्यवाद।